नमस्ते दोस्तों, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का Times of light YouTube channel पर। दोस्तों, इस चैनल पर आपको जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में से इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट करके इन्फॉर्मेशन दिया जाता है, ताकि आप जो Vacancy के पूरे कंप्लीट प्रोसेस को आसानी से समझ सके कि इसमें कैसे अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, फीस क्या रहेगी और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है और अन्य जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आप तक job की इन्फॉर्मेशन कंप्लीट पहुँच सके। दोस्तों, आज जो Vacancy निकाली गई है आईआईटी का पटना की तरफ से Vacancy निकाली गई है, जिसमें जो आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है आपको मेन मेन पॉइंट बता देता हूँ, बाकी जो आपको डिटेल में एजुकेशन क्वालिफिकेशन वीडियो के आगे मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों, इसमें जो आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है बी बी टेक होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए, या फिर आपने डिप्लोमा कर रखा है इन इंजीनियरिंग, या फिर बीएससी, या फिर मास्टर डिग्री है आपके पास, या फिर आपने जो है बैचलर्स ऑफ आर्किटेक्ट किया है, एम बी सी ए किया है, तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये जो Vacancy जो है national institute of technology Patna की तरफ से ये Vacancy निकाली गई है। इसमें जो पोस्ट जो है टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी, इसमें टोटल Vacancy जो 90 पोस्ट है, जिसमें जो है आपको फॉर्म को ऑनलाइन मीडियम में अप्लाई करना होगा। उसके बाद जो इसका फाइनल प्रिंट आउट और डॉक्यूमेंट वगैरह अटैच करके आपको ऑफलाइन मीडियम में बाय पोस्ट जो है आपको भेजना होगा। इसमें जो मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो सैलरी जो रहेगा पे स्केल सिक्स रहेगा, जिसमें जो है पे बैंड जो है नाइन थाउजेंड से लेके थर्टी फोर थाउजेंड रहेगा और ग्रेड पे जो है फोर थाउजेंड रहने वाला है। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका screening test, trade test, skill test, MCQ या फिर डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम होगा, या फिर आपका जो है शॉर्ट आंसर टेस्ट रहने वाला है। इसमें जब दोस्तों एज लिमिट वगैरह मेंशन नहीं किया गया था नोटिफिकेशन में, इसमें केवल नोटिफिकेशन में यह मेंशन किया गया था कि अपर एज लिमिट में कैंडिडेट को छूट भी दी जाएगी, जिसमें जो S C S T category के लिए जो है फाइव ईयर, ओ बी सी के लिए three year, P W D U R category के लिए ten year, P W D O B C के लिए thirteen, P W D S C S T category के लिए जो है फिफ्टीन ईयर में एज में छूट दी जाएगी। इसमें जो दोस्तों नोटिफिकेशन में एज पर रूल रखा गया था नोटिफिकेशन में। इसमें दोस्तों बात करें फीस वगैरह की, तो इसमें जो है फीस जो है U R E W S category के लिए जो है और ओ बी सी के लिए फोर हंड्रेड रुपीज़ रहेगा और S C S T category के लिए जो है टू हंड्रेड फीस रहेगी और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के लिए फ़ीस वगैरह नहीं मांगी गई है। फ़ीस को आपको ऑनलाइन मीडियम में पे करना होगा। इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल में जानते हैं तो दोस्तों इसमें आपके पास जो है बी बी टेक होना चाहिए या फिर बैचलर डिग्री होनी चाहिए आर्किटेक्ट से अप्लाई करने के लिए। इसमें जो बी बी टेक के लिए जो ब्रांच रहेगी civil engineering, electrical, electrical and electronics engineering, computer science engineering, या फिर आपने जो डिप्लोमा कर रखा है इंजीनियरिंग में जो ब्रांच रहेगी इंजीनियरिंग में जो डिप्लोमा के लिए Civil engineering, electrical engineering, electrical and communication engineering, architect, computer science engineering से डिप्लोमा किया तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो बीएससी कैंडिडेट कर रखे हैं तो वो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें बीएससी जो है फिजिक्स केमिस्ट्री से होना चाहिए और साथ में जो अगर मास्टर डिग्री कर रखी है फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री में तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और जो मास्टर डिग्री में जो है आपके पास जो है फिफ्टीन परसेंट मार्क्स होने चाहिए अप्लाई करने के लिए। इसमें जो आपने जो एम सी ए कर रखा है तो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं कैंडिडेट। और साथ में जो एम सी ए कैंडिडेट के लिए जो है थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। इसमें जो अप्लाई करने की डेट जो है स्टार्ट हो चुकी है बाईस अप्रैल से अप्लाई करना। आप इस फॉर्म को जो है अठारह मई तक अप्लाई कर सकते हैं और फीस पे करने की जो डेट रहेगी आखिरी सोलह मई तक आप फीस पे कर सकते हैं। और इसकी जो ऑफलाइन जो आप पोस्ट करेंगे उसकी डेट जो है ट्वेंटी फाइव मई रहने वाली है। और इसमें जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है W W N I T P dot A C dot in पर इस फॉर्म को अप्लाई करना होगा और उसके बाद जो फाइनल प्रिंट आउट निकाल के आपको जो इस एड्रेस पे पोस्ट करना होगा। तो दोस्तों, अगर आप जो इसका डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हैं कि कैसे अप्लाई करना है ये सभी, तो जो मैंने जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया, इसका पीडीएफ वहाँ पर जाके इसका प्रोसेस वगैरह पढ़ लीजिए कैसे अप्लाई करना है। और लिंक जो मैंने वीडियो का जो है डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का वहाँ पर मेंशन कर दिया है, वहाँ पर क्लिक करके आप चाहे तो पढ़ लीजिएगा। दोस्तों, आपको जॉब की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे डेली तो सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट Vacancy में। Thank you.